Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो सभी का Black Diamond यूट्यूब चैनल में स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक वैकेंसी से रिलेटेड अपडेट लेके आया हूँ और ऐसे ही वैकेंसी से रिलेटेड अपडेट रहने के लिए और टेक्निकल पोर्शन को कवर करने के लिए आपके जो डिप्लोमा वाले हैं, माइनिंग सरदार वाले हैं, माइनिंग मेट वाले हैं, गेट वाले हैं, कोई भी अगर आपका माइनिंग में ब्रांच में कोई भी चीज़ का तैयारी कर रहे हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपका हेल्प हो सके। चलिए, तो आज जो वैकेंसी निकाला गया है वो निकाला गया है सिम्फर के द्वारा, यानी Central Institute of Mining and Fuel Research Ranchi के द्वारा निकाला गया वैकेंसी। और इसका जो सेंटर है, जो इंटरव्यू सेंटर है वो भी रांची है और जो पोस्टिंग होगा आपका वो भी रांची में ही होगा। तो ये बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है जो झारखंड के कैंडिडेट है, जो अनएम्प्लॉयड है, जो कहीं जॉब नहीं कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है। एक बार मेरा सजेशन रहेगा कि ज़रूर जाएं, एक बार ज़रूर जाके इंटरव्यू दे के देखें। सिम्फर का इंटरव्यू देने से थोड़ा सा मैं आपको गाइड भी कर सकता हूं क्योंकि मैंने खुद दिया था सिम्फर का इंटरव्यू और शॉर्टलिस्ट भी हुआ था। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो बेसिकली सिम्फर के द्वारा ये वैकेंसी निकाला गया है अलग अलग पोस्ट के लिए। तो देर ना करते हुए डायरेक्ट पोस्ट पे आते हैं पहले, फिर बाकी बात करेंगे। कौन कौन भर सकते हैं, आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो जो बीएससी किए हुए हैं, बीएससी इन जूलॉजी या फिर बीएससी ऑनर्स इन जूलॉजी किए हुए हैं तीन साल का, तो उस कंडीशन में ये अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो सीट है टोटल, वो टोटल पंद्रह सीट है, यानी बीएससी जूलॉजी वालों के लिए बहुत अच्छा वैकेंसी है, पंद्रह सीट का वैकेंसी अच्छा वैकेंसी माना जाता है। ठीक है, इसका जो इंटरव्यू डेट होगा वो सत्रह पाँच दो हज़ार तेईस को होगा और जो सेंटर होगा आपका सीम्फर सी एस आई आर अनुसंधान केंद्र नामकुम में जो है, नामकुम में सिम्फर जो है उसी जगह पे आपका इंटरव्यू होगा। सेकंड नंबर पे जो है डिप्लोमा इन कंप्यूटर और कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का है, जिसका टोटल पाँच सीट है। तो जो डिप्लोमा कंप्यूटर वाले होंगे या डिप्लोमा कंप्यूटर साइंस वाले होंगे उनका भी बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि डिप्लोमा इन कंप्यूटर वाले के लिए थोड़ा सा कम वैकेंसी निकलता है, कंप्यूटर साइंस वालों के लिए थोड़ा कम निकलता है, जो डिप्लोमा की है बीटेक वाले के लिए तो निकलता है, डिप्लोमा वालों के लिए थोड़ा कम निकलता है। तो इनके लिए भी एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी, अगर आपकी पहचान में कोई है तो जरूर शेयर कीजिएगा इन पोस्ट में या इन क्वालिफिकेशन में कोई भी। उन्नीस तारीख को आपका इंटरव्यू है, अभी सी बात है रांची में होगा। डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले अगर कोई हैं तो उनका बाईस पाँच दो हज़ार तेईस को आपका इंटरव्यू है। डिप्लोमा इन माइनिंग इंजीनियरिंग वाले अगर कोई होंगे तो उनका दो सीट का वैकेंसी है। दो सीट का वैकेंसी आपको लगेगा कि दो सीट के लिए कौन जाएगा, लेकिन आप एक बार जाइए, अगर आपका लोकल में कम से कम रेसिडेंस पड़ता है तो आप जरूर जाइए। और झारखंड में तो माइनिंग के कैंडिडेट भरे पड़े हैं, रांची, धनबाद वाले, बोकारो वाले, हजारीबाग वाले, ये तो जा ही सकते हैं। जाने के बाद एक बार इंटरव्यू दीजिए। देखिए इंटरव्यू देने से अगर आपका नहीं होता है सिलेक्शन, है ना, ज़्यादातर चांस है कि नहीं हो, लेकिन अगर नहीं भी होगा तो आप एक बार सिम्फर का इंटरव्यू फेस किए रहेंगे तो अगला बार जब कभी इंटरव्यू निकालता है, क्योंकि सिम्फर हर तीन महीना छः महीना वैकेंसी निकालता है, कभी धनबाद का, कभी बिलासपुर का, कभी रांची का, कभी कहीं और का, नागपुर जोन का, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर धनबाद जोन, नागपुर जोन, बिलासपुर जोन और आपका रांची जोन का वैकेंसी निकलते रहता है। तो एक बार अगर इंटरव्यू दिए रहेंगे, फेस किए रहेंगे, पचास लड़का लोग से मिलेंगे, पचास तो सवाल करेंगे कि किससे क्या क्या पूछा गया, तो आपको एक पैटर्न समझ में आ जाएगा कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है। अगला बार आप और अच्छे से फाइट कर सकते हैं। हालांकि अगर आप कहेंगे तो मैं खुद <clears throat> आपको वीडियो बना के बता दूंगा कि किस टाइप का क्वेश्चन CIMFR पूछता है और उसका सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या होता है, किन किन पॉइंट पे, किन किन टॉपिक पे वो क्वेश्चन पूछता है। अगर आप कहेंगे कमेंट सेक्शन में तो मैं इस पर वीडियो बना दूंगा डिटेल में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद पंद्रह सीट का वैकेंसी है जो तीन साल का BSc इन Chemistry किए हैं या Chemistry ऑनर्स किए, तो ये भी बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है भाई साहब। पंद्रह सीट का वैकेंसी, पंद्रह सीट का वैकेंसी BSc Chemistry वालों को तो कोई पहले तो वैकेंसी निकलता नहीं है, लैब असिस्टेंट, लैब टेक्नीशियन छोड़ के कुछ ऐसा, तो यहाँ पे आपके लिए अच्छा अपॉर्चुनिटी है। बीस तारीख को आपका इंटरव्यू है, पच्चीस तारीख को इंटरव्यू। देखिए यहाँ पे एक चीज़ आप गौर कीजिएगा, हर इंटरव्यू डेट को अलग अलग रखा गया है, ठीक है। हर इंटरव्यू डेट को अलग अलग रखा गया है तो भीड़ आपका एकदम छट जाएगा, सेलेक्टेड आएगा। फॉर एग्जांपल अगर तेईस तारीख को आप जा रहे हैं तो सिर्फ माइनिंग के कैंडिडेट उस टाइम पहुंचेंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि कितने प्रॉपर कंपटीशन है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है बैचलर डिग्री वाले या मास्टर डिग्री वालों के लिए क्या है वैकेंसी, क्वालिफिकेशन क्या है मैं बता देता हूँ। क्वालिफिकेशन है आपका बेसिक, सबसे पहले पोस्ट ग्रेजुएट या मास्टर डिग्री है जूलॉजी में या अप्लाइड जूलॉजी में तो अप्लाई कर सकते हैं। दस साल का, सॉरी दस पोस्ट का वैकेंसी है टोटल। सोलह तारीख को आपका इंटरव्यू है। अगर बीटेक कंप्यूटर साइंस में या बी किए हुए हैं तो तीन सीट का वैकेंसी है, अठारह तारीख को इंटरव्यू है। बीटेक या बी किए हुए मैकेनिकल में तो एक सीट का वैकेंसी है, बाईस तारीख को इंटरव्यू है। और अगर master degree applied post graduate degree किए हैं तो उस कंडीशन में Chemistry में, तो उस कंडीशन में आपका दस सीट का वैकेंसी है और चौबीस तारीख को आपका इंटरव्यू है, ठीक है। चलिए अभी देखिए जो बीटेक वाले हैं, मास्टर वाले हैं, उनको कहा जाएगा प्रोजेक्ट एसोसिएट। उनको क्या कहा जाएगा? प्रोजेक्ट एसोसिएट। उनका जो पोस्ट होगा वो होगा प्रोजेक्ट एसोसिएट वन। इसके बाद ब्रांच का नाम लिखा जाएगा, ठीक है, माइनिंग वाला, Chemistry वाला, जूलॉजी वाला, ऐसे करके नाम लिखा रहेगा। तो प्रोजेक्ट एसोसिएट वन आपका प्रॉपर पोस्ट है। इसमें सैलरी क्या मिलेगी? एकदम स्टाइपेंड पच्चीस हज़ार रुपया पर महीने दिया जाएगा स्टाइपेंड, ठीक है। लेकिन अगर कोई गेट वाले बंदे हैं, कोई गेट क्वालिफाई किए हैं या C S R NET qualify किए हैं, तो नेट वाले और गेट वाले को इकतीस हज़ार रुपया पर महीने आपका सैलरी <clears throat> दिया जाएगा। तो एक अच्छा खासा सैलरी है, ठीक ठाक है स्टार्टिंग के लिए, है ना। अगर आप अनएम्प्लॉयड है तो आपके लिए बेहतर सैलरी है। और CIMFR में क्या है कि आपको रिसर्च फील्ड होता है, तो आप अगर एक साल जॉब करते हैं, मैं आपको बताता हूँ, अगर आप एक साल जॉब कर रहे हैं CIMFR में, तो इस बेसिस पे अगर बेस ग्रेजुएट वाले हैं या ऐसा वाला है, तो इस बेसिस पे बहुत सारा परमानेंट वैकेंसी निकलता है। इसमें एक एक साल का एक्सपीरियंस मांगता है, तो उस जगह पे आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आपके लिए एक और फील्ड ओपन हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगर आप डिप्लोमा वाले हैं या BSc वाले हैं तो उस कंडीशन में आपका जो पोस्ट होगा वो प्रोजेक्ट असिस्टेंट होगा, प्रोजेक्ट असिस्टेंट होगा। इसमें आपका स्टाइपेंड दिया जाएगा बीस हज़ार रुपया पर मंथ, ठीक है। ये पूरा पूरी हिसाब किताब है। इसमें कितना दिन का जॉब होता है, देखिए ऐसा है, छः महीना से लेकर के पाँच साल तक जॉब हो सकता है। जी बिल्कुल आप सही सुने हैं, छः महीना से लेकर के पाँच साल तक जॉब हो सकता है, जैसा प्रोजेक्ट का जरूरत पड़े। देखो CIMFR जनरली किसी को निकालती नहीं है, लेकिन अभी बच्चे क्या हैं कि कंपटीशन क्वालिफाई करते जाते हैं और निकलते जाते हैं, इसलिए CIMFR को बार बार ज़रूरत पड़ता है लोगों को। और एक कंडीशन ये है कि पाँच साल से ज़्यादा CIMFR कभी नहीं रखता है, यानी अगर CIMFR में आप जॉब कर रहे हैं तो मैक्सिमम अगर आपको रखेगा तो पाँच साल रखेगा, पाँच साल से ज़्यादा नहीं रखेगा, पाँच साल निकाल देगा। लेकिन एक मोटा मोटी एवरेज पकड़ के चलिए तो मान के चलिए कि एक साल दो साल आपका ज़िंदगी सेफ है, एक साल दो साल तो आप आराम से रह सकते हैं। उस बीच आप कहीं तैयारी करके निकल जाइए, आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म देता है CIMFR, ठीक है। काम वाम थोड़ा सा कम रहता है, वर्किंग आवर थोड़ा शॉर्टलिस्ट रहता है, है ना। आपको एनालिसिस वाला काम करना है, लैब वाला काम करना है, तो उसके बाद फिर आपका टाइम बचेगा, अच्छा खासा टाइम बचेगा, आप आगे का कुछ कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं, कुछ बीटेक वीटेक कर सकते हैं, तो बहुत सारा आपके लिए टाइमिंग बच जाता है, तो वो उसके लिए CIMFR बहुत बेहतर है, ठीक है। और बाकी अच्छा लोकेशन है, नामकुम रांची का लोकेशन बहुत सुपीरियर लोकेशन है, लैब भी बहुत अच्छी जगह पे है, है ना। जो आपका ये जो सेंटर है बहुत सही सेंटर है, रांची रिसर्च सेंटर नामकुम रांची झारखंड, है ना। तो ये रांची मेन झारखंड की राजधानी है, तो वहाँ पे सेंटर लोकेशन बहुत अच्छा है, है ना, आप वहाँ रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। चलिए अभी करना क्या है, कैसे अप्लाई करना है, तो चलिए कुल मिलाकर के बताते हैं। तो भाई नीचे साइड में एक तो फॉर्म दिया है, इसको मैं अपना टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा। अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किए तो सर्च कीजिएगा Black Diamond, ठीक है। मेरा जो लोगो है सेम लोगो से Black Diamond ऐसा लिखा होगा, Black Diamond टेलीग्राम चैनल पे सर्च कीजिएगा, मेरा ही लोगो होगा, लोगो को ध्यान से देख लीजिएगा एक बार चैनल का, और उसके बाद उसमें जाके ज्वाइन कर जाइएगा। उसमें मैं उसमें लगभग फाइव पॉइंट थ्री के सब्सक्राइबर हैं या यूँ कहें फॉलोअर हैं, तो उसको देख के आप ज्वाइन कर जाइएगा। उसमें मैं इसको डाल दूंगा। ये क्या है, CIMFR का फॉर्म है, इस CIMFR के फॉर्म को आपको भरना है, बेसिक डिटेल इसमें डालना है, अपना इधर फोटो चिपकाना है, है ना, अतः यतन छायाचित्र यहाँ पे चिपकाना है, यानी फोटोग्राफ पासपोर्ट साइज चिपकाना है। इसके बाद फिर यहाँ पे आपका जो भी पोस्ट है उसको टिक करना है, अगर प्रोजेक्ट असिस्टेंट है या परियोजना सहयोगी है, है ना, प्रोजेक्ट एसोसिएट है, तो दोनों में से जो आपको टिक करना है टिक करना है। इसके बाद आपको अपना नाम, फादर का नाम, ये बेसिक डिटेल फुल फुलफिल करना है। ओके चलिए, है ना, बेसिक डिटेल इसमें आपको फुलफिल करना है, फिल करना है। उसके बाद अगर गेट वेट कुछ निकालना है तो उसके बारे में बताना है, कहीं काम किए हैं, एक्सपीरियंस है तो उसके बारे में बताना है, अगर कोई बंदा CIMFR में काम कर रहा है, वर्किंग फैमिली मेम्बर है तो उसके बारे में बताना है। अगर फैमिली मेम्बर आपका यहाँ पे कोई काम कर रहा है तो ये वाला मैटर करता है थोड़ा सा ज़्यादा, होना नहीं चाहिए ऐसा, लेकिन देखो भाई कड़वा है, यही है कि ये वाला कॉलम बहुत ध्यान से देखते हैं वो लोग। खैर आगे बढ़ते हैं, अगर टैलेंट है तो आपको रोका नहीं जा सकता है, लेकिन थोड़ा सा मैटर यहाँ दूसरा हो जाता है। इंक्लोजर अटैच विद एप्लीकेशन, यहाँ पे आपको क्या क्या यहाँ पे यस करना है, ठीक है। इसके बाद आपका बेसिक डिटेल क्वालिफिकेशन वगैरह सब यहाँ पे फिल करना है, दसवां बारहवां डिप्लोमा क्या क्या था नहीं था। इसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अटैच करना है कुछ डॉक्यूमेंट, जैसे अगर आप डिप्लोमा किए हैं तो टेंथ का डॉक्यूमेंट, ट्वेल्थ का डॉक्यूमेंट, डिप्लोमा जो पासिंग होगा उसका डॉक्यूमेंट, कहीं एक्सपीरियंस है तो उसका डॉक्यूमेंट, सबका जेरॉक्स निकाल के उसको सेल्फ अटेस्टेड करके अटैच करना है इसी के साथ। और ये आपको हाथ में लेके जाना है इंटरव्यू वाले दिन। इंटरव्यू वाले दिन, दिन लेके जाना है, दो कॉपी रखिएगा, एक कॉपी जमा ले लेगा आपसे और एक कॉपी आपको अपने पास रख लेना है। और जमा देने के बाद फिर वो देखेगा, अगर उसको सही लगेगा तो यहाँ पे टिक करेगा कि हाँ ये एलिजिबल है, अगर गलत लगेगा आपका कोई डॉक्यूमेंट तो इसमें यहीं से रिजेक्ट करके आपको भेज देगा। इसके बाद इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू होने के बाद फिर आपका लिस्टिंग उसी दिन या उसके अगला दिन बता दिया जाएगा या वेबसाइट में आजकल डाल दिया जाता है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर है CIMFR में शॉर्टलिस्ट होने का। अगर आप कहेंगे कि CIMFR में किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है तो मैं बता सकता हूँ, अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछते हैं तो बता दूंगा। बट मेरा सजेशन रहेगा कि जो लोकल, लोकल लोग हैं वो ज़रूर जाएं, और जो दूर से सोच रहे हैं कि जाएं, अगर आपका तैयारी अच्छा है तो जाएं, अगर अच्छा तैयारी नहीं है तो फिर कोई मतलब नहीं बनता है दो सीट के लिए। तो मिलते हैं अगले सीट, अगले सीट बोल रहा हूँ, <laughs> चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, नहीं तो पागल हो जाएंगे हम। मिलते हैं अगले किसी और वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।